तो ये जो रेसिपी आप देख रहे हैं ना, ये मूंग दाल से बनी हुई रेसिपी है। जब तक आप इसे खुद ट्राई नहीं करोगे, मतलब टेस्ट नहीं करोगे, आपको इसके टेस्ट के बारे में पता नहीं चलेगा। ये इतना टेस्टी है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊं। इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना है, सिर्फ आधा कटोरी मूंग की दाल लेना है और इसे हल्का भून लेना है। हम घर में भी जब भी मूंग की दाल बनाते हैं तो इसे हल्का भूनते हैं ताकि इसका जो अरोमा है ना वो निकले। इसके बाद आपको पानी दे के एक दो बार धो के फिर इसे उबालना है। ठीक उसी तरह से अभी भी हम कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से गलाएंगे दाल को। और यहाँ पे चुटकी भर नमक देंगे। नमक आपको बहुत ज़्यादा नहीं देना है, थोड़ी सी देना है। तो जितना क्वांटिटी में हमने दाल लिया था उतना ही क्वांटिटी में यहाँ पे हम चावल का आटा लेंगे। जब दाल अच्छी तरह से गल जाए इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पे अभी हम देंगे दो चम्मच करीब देसी घी का। अगर देसी घी ना हो तो आप रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से ना एक बहुत अच्छा सेंट, मतलब जो अरोमा होता है वो निकलता है। तो अभी इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और घी देने से क्या होगा, ये हाथों में इतना चिपकता भी नहीं है, इसीलिए हमने ऐड किया है। तो ये देखिए, ये जब फूल मतलब पूरी तरह से ड्राई हो जाए ना, आपको लगे कि हाँ ये पूरी तरह से सूख चुकी है, तो आपको इसे निकाल लेना है और ठंडा कर लेना है। इसके बाद आपका इसे डो तैयार करना है, मतलब हाथों से मसलना है, बहुत अच्छी तरह से मसलना है। कम से कम पाँच मिनट के लिए मसल लीजिएगा जब ये ठंडा हो जाए तब, ताकि इसमें किसी तरह का लम्स ना रहे। तो ये देखिए, अभी हम इसे इस तरह से मसल लेंगे और बड़े-बड़े साइज़ के यहाँ पे गोले बनाएंगे, जैसे हम रोटी बनाते हैं ठीक उसी तरह से, लेकिन इसका जो साइज़ है ना थोड़ा बड़ा होगा। तो हमने यहाँ पे सिर्फ तीन ही बॉल्स तैयार किए हैं, तीन ही बॉल्स बन पाया है। अभी हम इसे बेल लेंगे। तो बेलने से पहले यहाँ पे थोड़ी सी हमने घी लगा लिया ताकि ये चिपके ना और आराम से हम बेल पाए, क्योंकि ये चावल का आटा है ना तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है ये। तो इस रोटी का जो थिकनेस है ना ये थोड़ा मोटा होगा, जैसे नॉर्मली रोटी बनाते हैं ना घर में, ऐसे तीन रोटी के बराबर कम से कम होगा, मतलब एक इंच से थोड़ा कम होगा। बहुत ज़्यादा पतला रोटी इसमें नहीं बन पाएगा। तो इसके बाद आपको एक चाकू लेना है और इस तरह से कट लगाना है, इसे डिज़ाइन बनाना है, मतलब जैसे हम वीडियो में कर रहे हैं ठीक उसी तरह से। ये बहुत ही सिंपल तरीके से हो जाती है, सिर्फ थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। तो ये देखिए, हम थोड़ा पत्ते की तरह डिज़ाइन कर रहे हैं, आप चाहे तो अलग-अलग भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से बस थोड़ा उठा देंगे। तो आप चाहे तो टूथपिक का यूज़ कर सकते हैं, तो हमने यहाँ पे मतलब नाइफ़ का यूज़ किया है। तो इस तरह से कर दीजिए बस। अभी ये देखने में थोड़ा अलग लग रहा है, लेकिन जब इसका फाइनल लुक आएगा तब आप देखिएगा काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में। तो ये पत्ता हो गया ना, तो अभी बाकी के जो है इसे भी हमने इसी तरह ट्राई कर लिया है। अभी जो एक्स्ट्रा जो चावल का आटा है ना, उसे हम निकाल देंगे अभी। तो अभी हम इस तरह का कोई चीज़ जिससे हम बहुत आसानी से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं, मैं ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो अलग किसी अपने आइडिया से भी, अलग किसी तरीके से भी कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट आप इसी तरह से भी बना सकते हैं। तो मैंने इसे साइड में थोड़ा इसे कट कर लिया है ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे। तो ये देखिए, ये काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। इसे जो है ना, सबसे अच्छी बात है, आप इसे कई दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। मतलब आप इसे सप्ताह दस दिन के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं और ये थोड़ी भी ख़राब नहीं होती है और इसका टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अभी देखिए, हमने इस तरह से इसे कट कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसे हम फ्राई करेंगे, जो मीडियम आंच में इसे फ्राई करेंगे। इससे पहले आप इसका लुक देखिए, ये पहले कैसा दिख रहा था और अभी कैसा दिख रहा है, ये देखिए। तो अभी ये तैयार है। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें बनाना पड़ेगा चाशनी। तो चाशनी के लिए यहाँ पे हमने करीब डेढ़ ग्लास जो है पानी डाल दिया है। तो उसी ग्लास में आप यहाँ पे करीब आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा चीनी, चीनी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। तो इसके बाद आप चाशनी बना लें। देखिए इस तरह का बहुत ज़्यादा पतला चाशनी नहीं होना है, पतला ही होना है, लेकिन इस तरह से, ताकि ये ना जब आप उंगली में इस तरह लगाए हल्का चिपचिपापन एक हो, जैसे मतलब जो जलेबी का चाशनी होता है ठीक उसी तरह का चाशनी होगा। तब क्या होगा, आपकी जो मिठाई है ना वो क्रिस्पी रहेगी। नहीं तो आप फ्राई जितना भी अच्छा कर लो, जितना भी क्रिस्पी हो, आप अगर एकदम पानी जैसे चाशनी में डालोगे तो ये क्रिस्पीनेस नहीं रहेगी, ढीला हो जाएगा, मतलब सॉफ्ट हो जाएगा। तो आपको अभी गरम-गरम इसे फ्राई करके गरम-गरम ही आपको चाशनी में डालना है। दो सेकंड्स के अंदर पूरा चाशनी अंदर खींच लेगी ये और बहुत ही जूसी हो जाएगी। तो ये देखिए ये तैयार है। अभी हम एक मिनट के अंदर ही इसे निकाल के अभी साइड में रखते हैं। तो इतना ही सिंपल तरीके से ये बन जाता है और इसका टेस्ट गजब का है, क्योंकि इसमें हमने मूंग का दाल का भी इस्तेमाल किया है, तो इससे ये बहुत टेस्टी होती है। देखिए किस तरह से पूरा चाशनी अंदर तक गई है और इतना जूसी है ना, तो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, बहुत टेस्टी होता है, ट्राई करके देखिएगा।
टेस्ट करके बताइए कैसा हुआ।
वाह अभी इसको टेस्ट करके देखते हैं। ये गया मेरे मुंह में। हम्म, मस्त, एक नंबर।